प्यारे प्यारे दीनी भाइयों, update 4 vision में आपका इस्तकबाल है। बीसवां सबक उम्मीद कि आपने याद कर लिया होगा। आज पेज नंबर नौ से इक्कीसवां सबक शुरू करते हैं। इक्कीसवें सबक में हे को, ये हे जो है गोल वाली हे, इस हे को मुख्तलिफ़ हरूफ के साथ मिलाकर बताया गया है। इसको हम हिज्जे भी पढ़ेंगे और रवां भी पढ़ेंगे। इक्कीसवां सबक में भी दो पार्ट हैं, एक पार्ट को हिज्जे और रवां दोनों पढ़ेंगे और दूसरा वाला पार्ट जो यहाँ से लेके यहाँ तक है इसको सिर्फ हम रवां पढ़ेंगे। तो आइए बीसवां सबक का पहला पार्ट हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हिज्जे करते हैं। नून ज़बर ना जोड़, ये जोड़ का निशान है। नून ज़बर ना जोड़ हे साकिन बराबर ना। अब इसको यूं हिज्जे करेंगे, नून हे ज़बर ना, हे ज़बर हा जोड़ वाव अलिफ ज़बर वा बराबर हवा। हिज्जे यूं करेंगे, हे ज़बर हा वाव अलिफ ज़बर वा हवा, ये हे ज़ेर ये, वाव हे पेश वो, काफ हे ज़ेर के, काफ ज़बर का, हे अलिफ ज़बर हा कहा, बे ज़बर बा, हे अलिफ ज़बर हा बहा, बे हे ज़बर बा, ते ये ज़ेर ती बह ती, जीम ज़बर जा, गाफ हे ज़बर गाह जा गाह, हे मीम ज़बर हम, जीम अलिफ ज़बर जा, मीम हे ज़बर मह जामा। आइए अब इसको रवां पढ़ते हैं। ना हवा ये वो के कहा बहा बहती जगह हम जामा। इसमें आप इस बात पर गौर करें कि हे को अगर अकेले लिखेंगे तो उस हे को इस तरह लिखेंगे, लेकिन दूसरे हर्फ के साथ जब उसकी मिलावट होती है तो उसकी शक्ल इस तरह हो जाती है। नून के साथ हे को मिलाए हैं तो उसकी शक्ल देखिए, वाव से पहले हे को मिलाए हैं तो उसकी शक्ल देखिए, फिर ये वाव के साथ मिला के लिखे हैं तो ये अलग अलग है, वाव के साथ मिल के नहीं आता है, मिल के पढ़ा जाता है। इसकी शक्ल ये है। शक्ल को पहचान कर आप याद करें। अब आइए इक्कीसवां सबक का दूसरा वाला पाठ हम शुरू करते हैं, जिसको सिर्फ रवा पढ़ेंगे। वह पान है, ये चूना है, हवा बहती है, औरत ने कहा पानी ना बहाओ, ये पाजामा है, उस जगह रह, हमसे न कह। इक्कीसवां सबक पूरा हुआ। बार बार इसको हरूफ की पहचान करके आप याद कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल होगा, आप बहुत जल्दी बहुत तेज़ तेज़ urdu पढ़ना सीख जाएंगे।